हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का thestudyadda पर। और देखिए इस क्वेश्चन में हम डिस्कस करेंगे ये क्वेश्चन किस बारे में, why is not possible to see an atom with naked eye. तो हम अपनी आंखों से जो है किसी एटम को क्यों नहीं देख सकते हैं, ये हमें बताना है। तो एटम जो है बहुत छोटे पार्टिकल्स होते हैं। एटम जो है वो एक माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल है। Atoms is a microscopic particle, ठीक है, वो बहुत छोटे पार्टिकल्स होते हैं। अब इसलिए हम उनको नहीं देख सकते। यानी कि अगर हम बात करें रेडियस ऑफ, फॉर एग्जांपल, है ना, यहाँ आप लिख सकते हैं for example radius of hydrogen atom, radius of hydrogen atom is ten to the power minus ten metre approx, यानी इस रेंज की होती है। यानी टेन, अब ten to the power minus ten metre क्या हो गया, वन एंगस्ट्रॉम हो गया। तो इस रेंज की अगर इनकी रेडियस होती है एटम्स की, तो इस, इसका मतलब है एटम बहुत छोटे पार्टिकल हैं और इस रेंज के पार्टिकल्स को हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते हैं। तो इस आंसर को आप इस तरह से लिखेंगे, ठीक है, it is not possible to see an atom, atom को नहीं देख पाते हैं with naked eye because, because it extremely small size, because of its extremely small size, क्योंकि ये बहुत छोटे होते हैं। एग्जाम्पल वही दे दिया, radius of an atom of hydrogen is order of ten to the power minus ten metre. तो ये वन एंगस्ट्रॉम के आसपास के, वन एंगस्ट्रॉम के अराउंड जो होते हैं इनकी रेडियस, तो इसलिए ये बहुत छोटे हैं। तो इनको हमें देखने के लिए माइक्रोस्कोप की जरूरत पड़ती है, यानी इन्हें हम माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स कह सकते हैं, regarded as a microscopic particle. तो माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल जितने भी होते हैं बहुत छोटे होते हैं और इन्हें हमने नहीं देख सकते। वही बात फिर से रिपीट हो जाती है। समझ गए, क्लियर है? तो पसंद आया वीडियो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you guys, thanks for watching.